तो आज के व्लॉग में मैं आपको बताने वाली हूँ आखिर ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से हमें रात भर रहना पड़ा बिल्कुल अंधेरे में। और ये है मेरा इंडक्शन जो कि आपको देखने के लिए व्लॉग्स में मिलता रहता है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए आज का व्लॉग स्टार्ट होता है यहीं से। तो हुआ क्या, ऐसा हुआ कि लाइट में अचानक से शॉर्ट सर्किट हुआ। तो जैसे कि मैं इवनिंग में चाय बना रही थी तो चाय बनाते वक्त इंडक्शन में शॉर्ट सर्किट हुआ और पूरे घर की लाइट चली गई। काफ़ी देर अंधेरे में रहना पड़ा। उसके बाद ये जो लाइट जो जल रही है, ये इन्वर्टर पे चल रही है जो लाइट है, और अब इन्वर्टर का ही है। तो इसीलिए जल्दी से फटाफट से यहाँ से काम निपटा लेती हूँ, नहीं तो अगर इन्वर्टर भी डाउन हो गया तो अंधेरे में ही रहना पड़ेगा।
तो ये देखें, ये मैं क्या कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने ये लिया हुआ है पैकेट सेमियों का और यहाँ पर मैं बनाने लगी हूँ। डैडी का मीठा खाने का मन था तो उनके लिए बना देती हूँ सेमियाँ। तो जैसे ही साइड में मैं रोटी बनाते हुए साइड में मैंने रख दिया है पतीला और उसमें थोड़ा पानी डालकर ताकि सेमी भी मैं साथ के साथ यहाँ पर बनाती रहूँ। तो ये रेडीमेड सेमिये हैं और ये इस तरह की जो सेमियाँ होती हैं तो हमारे यहाँ पर घर पर ही बनाई जाती है। हाथ वाली एक मशीन आती है, उससे हम ये घर पर बनाते हैं मैदे और सूजी का मिक्स करके। जब मैं कभी जाऊँगी और सेमियाँ बनाएँगे तो आपके साथ मैं ज़रूर से शेयर करूँगी। बहुत ही टेस्टी बनती हैं और मैं इनको मसाले वाली भी बनाती हूँ, आपके साथ में व्लॉग्स में ही मैं शेयर करूँगी। तो बहुत ही मज़े की लगती हैं ये खाने में। दूध दूध की जो हम बनाते हैं मिल्क वाली, वो तो अच्छी लगती हैं, बट मुझे उससे ज़्यादा जो चटपटी और तीखी बनाती हूँ।
जो चटपटी मिर्च वाली बनाती हूँ मैं तहरी की तरह, वो और भी ज़्यादा मज़ेदार लगती है। तो यहाँ पर ये जो है चाय में जो इंडक्शन पर रख कर बना रही थी और बीच में ही रह गई थी, तो मैं इसको कंप्लीट करने के लिए फिर किचन में लेकर आई हूँ। तो यहाँ पर अब बन रही है हमारी चाय। तो जैसी चाय हमारी कंप्लीट होगी तो मैं यहाँ पर बाकी के काम करना स्टार्ट करूँगी। तो आज खाने में मैंने क्या बनाया है, आज खाने में मैंने बनाया है आलू की सब्ज़ी मैंने बनाई थी तो वो रखी हुई है, उसके साथ में यहाँ पर मैं बनाने वाली हूँ पूड़ी। और इंडक्शन में क्या हुआ, कैसे हुआ, ये भी सब मैं आपको शेयर करूँगी इसी वीडियो में। तो यहाँ पर मेरी दोपहर की सब्ज़ी बनी हुई रखी थी, आलू का भरता जो मैंने बनाया था, तो मैंने यहाँ पर उसके साथ में सोचा चलिए पूड़ी बना लेती हूँ कि सब्ज़ी तो रखी हुई है, फटाफट से पूड़ियाँ निकाल लूँगी। तो मैंने सारी पेड़ियाँ बनाकर आटा गूंद के रख लिया था और सारी पेड़ियाँ बनाकर रख ली और फटाफट से उनको बनाकर मैंने रख दिया ताकि यहाँ पर अब जल्दी से बस अपना डिनर तैयार हो जाए। तो यहाँ पर हम खाने के लिए बैठ चुके थे। चलिए मैं भी डिनर कर लेती हूँ। और शकरकंदी को मैंने यहाँ पर उबलने के लिए रख दिया। तो ये देखें आप, यहाँ पर ये भी उबल चुकी हैं, जैसे कि आप इन्हें कह सकते हैं कि ये स्वीट पटेटो हैं। तो स्वीट पटेटो बिल्कुल स्वीट ही लग रहे हैं यहाँ पर, पर जो मैंने पहले की ली थी वो इससे भी कई ज़्यादा टेस्टी थी।
तो जैसे कि नाइट का काम कंप्लीट हो चुका था तो मॉर्निंग में आज मैंने ब्रेकफास्ट में क्या बनाया तो मैं आपको बता दूँ, ये मेरा दूसरे दिन का है। तो मेरे पास गोभी गाजर की सब्ज़ी मैंने बनाई थी तो वो एक कटोरी बची पड़ी हुई थी। तो मैंने यहाँ पर बनाए रोटी के सैंडविच। तो रात की जो रोटी थी वो भी मेरे पास बची हुई थी रात में। तो मैंने जैसे कि पूड़ी बनाई थी, ये दूसरे दिन का शूट मैंने किया हुआ था, तो मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ क्योंकि मैंने इसकी रेसिपी अपने पंजाबी कुकिंग तड़का पर फुल शेयर की है। मैंने सोचा यहाँ पर भी आपके साथ में शेयर कर दूँ। तो मैंने बची हुई सब्ज़ी से इस तरह से मैं सैंडविच बना लेती हूँ। जैसे मेरे पास में रोटी बची पड़ी होती है तो उसके साथ में तो बहुत ही मज़े के लगते हैं, क्योंकि सर्दी में आप जानते हैं सूखी सब्जियाँ बनती हैं, तो सूखी सब्ज़ी के साथ में मैं कोई भी रोटी बच जाती है और सब्ज़ी बच जाती है तो ऐसे ही करती हूँ। ज़्यादातर आपने मुझे देखा ही होगा व्लॉग्स में, या तो मैं पराठे बना लेती हूँ या फिर मैं सैंडविच, अगर रोटी भी साथ में बच गई तो फिर मैं सैंडविच ज़रूर बना लेती हूँ, एक दो रोटी एक्स्ट्रा बना लेती हूँ रात में और उसके फिर सैंडविच बना लेती हूँ। इस तरह ही सारी सब्ज़ी को मैश करके मैं यहाँ पर तवे पर वह घी लगा लेती हूँ और घी लगाने के बाद रोटी को एक साइड से रख के उस पर अब मैं सब्ज़ी को हाफ रोटी के ऊपर फैला लूँगी और फिर इसे हाफ से फोल्ड करके यहाँ पर और इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। बस इसी तरह से बहुत ही ईजिली मैं इनको बनाती हूँ और मैंने आपके साथ में शेयर भी किया, आप देखें मैं बना कैसे रही हूँ यहाँ पे। तो क्या हुआ था इंडक्शन में, इंडक्शन मैंने प्रेस्टीज का लिया था और मैं आपको बता दूँ कि इंडक्शन लिए हुए सिर्फ मुझे अभी एक वन ईयर्स मैंने कंप्लीट किया है। दिसंबर में मैंने लिया था ट्वेंटी फाइव दिसंबर को, और तो ट्वेंटी फाइव दिसंबर को इसको पूरा वन ईयर वो कंप्लीट कर चुका है। और उसके बीच में मैंने उसको इतनी बार रिपेयरिंग कराया है कि आप पूछे ना, वन ईयर्स की तो उसकी वारंटी उधर से ही थी कि उन्होंने ही ठीक करना था अगर कोई प्रॉब्लम उसमें आ जाती है तो। बस मैं ये देख लें कस्टमर केयर को ही कम से कम मैंने उसको दस से बारह बार उसकी सर्विस कराई है। और फिर अब इस बार भी मैंने उसे रूम में जो चलाया ठंड की वजह से, तो शॉर्ट सर्किट होने की वजह से सारी लाइट में उसकी वजह से प्रॉब्लम आ गई और उसकी वजह से फिर बस ये हुआ कि हमने अंधेरे में तो हम नहीं रहे, इन्वर्टर पे हमने लाइट चलाई अपनी पूरी और इन्वर्टर के थ्रू बस रहा सारा कनेक्शन जो था और बस इसमें प्रॉब्लम लेकिन नहीं। लेकिन हाँ, मैं आपसे इसलिए शेयर कर रही हूँ कि अगर आप इंडक्शन लेते हैं तो आप कौन सी कंपनी का लें कौन सी का ना लें। तो मैं आपको कहना चाहूँगी प्रेस्टीज का मैंने इंडक्शन लिया था और प्रेस्टीज बहुत अच्छी कंपनी है, इसीलिए मैंने इंडक्शन प्रेस्टीज का लिया था। लेकिन अगर आप देखेंगे तो प्रेस्टीज में अगर अदर कंपनीज भी होती हैं, इनकी साइड होती हैं कि ये प्रेस्टीज का ही बेचते हैं, पर इनका लोगो प्रेस्टीज का नहीं होता।
आप जब भी इंडक्शन लें।
तो जिसका लोगो, जिस पर प्रेस्टीज का लोगो बना हुआ है आप वो ही लें। अदर कोई भी आपको कहते हैं शॉप से कहते हैं कि जब भी आप मार्केट से परचेज़ करने जाते हैं तो आपको कहते हैं कि ये प्रेस्टीज का ही है, कंपनी वगैरह सब है और दिखाते हैं। और नीचे इनकी एक शील्ड प्लेट भी लगी होती है जिस पर प्रेस्टीज होता है, लेकिन वो बिल्कुल भी ना लें जिस पर प्रेस्टीज ऊपर ही लोगो बना हुआ होता है वो ही लें, क्योंकि मैंने भी ये सोच कर लिया था, पर उसकी कंप्लेन इसकी बहुत ज़्यादा है। ये नहीं है कि कंप्लेन जब मैं करती हूँ तो इसकी रिपेयरिंग नहीं होती, रिपेयरिंग कर देते हैं, बट ये अच्छी कंपनी जिसे कहते हैं, जैसे ये ज़्यादा वर्क नहीं करता, ज़्यादा देर तक वर्क नहीं करता।
तो कोई ना कोई इसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम इसमें हो ही जाती है। तो बस मैंने तो अब इसको रख दिया है एक साइड में उठाकर। तो अब मैं इसको यूज़ नहीं करूँगी। अब मैं जब भी परचेस करूँगी तो एक अच्छी कंपनी का और देख कर ही परचेस करूँगी जब मैं लूँगी तो इंडक्शन। तो अब तो मैं अपना गैस पर ही काम चला रही हूँ। बस इससे ये होता है सर्दियों में थोड़ा easy हो जाता है करना, जल्दी जल्दी से काम हो जाते हैं। कुछ काम ऐसे हैं कि आप अब बड़ी तेज़ी से ये कर देता है, जैसे कि आप चाय वगैरह बनाते हो, दूध बॉईल करते हो, एग बॉईल करते हो या आप पानी गर्म करते हो, और आप छोटी छोटी चीज़ों से भी इससे काम ले सकते हो। जैसे कि आपको कुल्ली में कटोरी में कुछ करना है, आप प्लेट में रख कर कोई सब्जी गर्म करना चाहते हो, जिस बर्तन में है आप उस बर्तन को इस पर रख के इसका फ़ायदा ले सकते हैं। बस ये यहाँ मुझे ज़्यादा इसका बेनिफिट लगता था, बट बाकी काम तो हम इस तरह से कर ही लेते हैं गैस पर भी। तो यहाँ पर इसी तरह से देखिए बातें करते हुए मेरा सैंडविच बनकर रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। तो बस इस तरह ही ये रोटी के फोल्ड करके हमने सब्जी इसके अंदर भर ली है और ऐसे ही एक अच्छा सा कलर आने तक इसको फ्राई करेंगे और फिर कट करके हम इसको सर्व करेंगे। तो बहुत ही मज़े का लगता है। इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और वो लोग आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ व्लॉग को आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए फिर।